हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नई नई वीडियोस देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, Jara Hatke Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अशोक की पत्तियों से आज ही करें ये टोटका, मिलेगा आपको अपार धन। दोस्तों, जंतु और वनस्पतियां एक दूसरे से बहुत घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए हैं। कालक्रम में कुछ वनस्पतियां बहुत उपयोगी पाई गई हैं। इनके प्रयोग से जीवन में मनचाही तरक्की पाई जा सकती है। ऐसे ही कुछ पेड़ों में से एक है अशोक का पेड़। अशोक का अर्थ होता है जहां पर शोक ना हो, यानी अशोक का पेड़ जहां पर होता है वहां शोक, दुख, अशांति अपनी जगह नहीं बना सकते। इसके बजाय उस जगह पर सुख, शांति और बनी रहती है। भगवान श्री राम ने भी इसे शोक दूर करने वाले पेड़ की उपमा दी है। कामदेव के पंच पुष्प बाणों में से एक अशोक भी है। भारत में धार्मिक या मांगलिक कार्यों के लिए भी अशोक के पत्तों का प्रयोग किया जाता है। आज हम आपको बताएंगे कि बिजनेस में लगातार हो रही धन की हानि कैसे दूर होगी और आपके व्यापार की गति कैसे बढ़ेगी, कैसे समाज में आपका मान सम्मान और ऐश्वर्य बढ़ेगा, कैसे आपके काम की सफलता सुनिश्चित होगी, कैसे आपको मंगल के दोषों से मुक्ति मिलेगी और कैसे आपकी बेटी के विवाह में आ रही परेशानियां दूर होंगी। आइए जानते हैं। बिजनेस में हानि। अगर आपके बिजनेस में दिन प्रतिदिन धन की हानि हो रही है तो आपका व्यापार बंद होने की कगार पर है, तो आपको अशोक के पेड़ के 7 पत्ते लाकर उन्हें साफ पानी से धोकर धूप दिखाएं और आंखें बंद करके अपनी समस्या के निवारण के लिए प्रार्थना करें। अब इन पत्तों को जहां आप पैसे रखते हो उस स्थान पर रख दें। 24 घंटे बाद इन पत्तों को जल में प्रभावित कर दें। इससे आपके बिजनेस में जल्दी ही वृद्धि होने लगेगी और आपके बिजनेस की गाड़ी पटरी पर तेजी से दौड़ने लगेगी। धन लाभ के लिए घर में पैसों की स्थिति को मजबूत बनाने के लिए किसी शुभ मुहूर्त में अशोक के पेड़ की जड़ को निमंत्रण देकर ले आए। जड़ को घर लाते समय मौन रहें। घर में लाकर जड़ को पहले गंगा जल से शुद्ध कर लें, फिर उस जड़ को तिजोरी या जहां पर आप पैसे रखते हो वहां पर रख दें। इस उपाय से आपके घर में धन की स्थिति पहले की अपेक्षा अधिक सुदृढ़ हो जाएगी। सुख शांति के लिए घर में सुख शांति और समृद्धि बनाए रखने के लिए अशोक के वृक्ष को घर में लगाएं और प्रतिदिन उसकी जड़ में पानी डालें। यदि आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, अगर आप किसी काम को करने के लिए बहुत प्रयासरत हैं लेकिन आपको सफलता नहीं मिल पा रही, तो आप पुष्य नक्षत्र में अशोक के पेड़ के 11 बीज लेकर उसे एक चांदी के ताबीज में डालकर धारण कर लें। आपको धीरे धीरे करके हर काम में सफलता मिलने लगेगी। वास्तु दोषों से निजात पाने के लिए अशोक का पेड़ वास्तु दोषों से छुटकारा पाने के लिए और घर की नेगेटिविटी को दूर करने में भी सहायक होता है।
जिस घर में अशोक का पेड़ लगा होता है वहां किसी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी नहीं टिकती और ना ही किसी भी प्रकार का भय रहता है। अशोक का पेड़ लगाने के साथ ही शाम के समय पेड़ के नीचे घी और कपूर का दीपक जलाना चाहिए। अशोक के पेड़ को घर की दक्षिण या दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाने से ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट मिलते हैं। हर काम में सफलता के लिए अगर आप किसी ऐसे काम को करने जा रहे हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो उस काम की सफलता सुनिश्चित करने के लिए अशोक के वृक्ष का एक पत्ता लें और उसे अपने सिर पर रख लें। पत्ता उड़ ना जाए इसके लिए अपने सिर पर टोपी पहन लें। आपका कार्य मंगल पीड़ा से निजात दिलाने के लिए अशोक के पेड़ से मंगल ग्रह की पीड़ा से मुक्ति भी मिलती है। अगर आप भी मंगल के दोषों से पीड़ित हैं तो मंगलवार के दिन हनुमान जी को 5 अशोक के पत्ते चढ़ाएं, आपको जल्दी ही राहत मिलेगी। बेटी का विवाह जल्दी कराने के लिए अगर आप अपनी बेटी के रिश्ते को लेकर परेशान हैं या किसी कारणवश उसका विवाह नहीं हो पा रहा, तो आप इस उपाय से अपनी समस्या का हल निकाल सकते हैं। अशोक के पेड़ के पत्तों को लाकर कन्या से कहें कि वह उन्हें अपने स्नान के पानी में डालकर उससे स्नान कर ले। ध्यान रखें कि स्नान के समय पत्ते पानी की बाल्टी से बाहर न गिरे। स्नान करने के बाद इन पत्तों को कन्या या परिवार का कोई भी अन्य सदस्य पीपल के पेड़ के नीचे डाल दे। ऐसा रोजाना करना होगा। यह प्रयोग कम से कम 42 दिन तक जरूर करें। ध्यान रहे, यह प्रयोग लड़कियों के मासिक के दौरान इन 5 दिनों में ना करें और 42वें दिन यह 5 दिन नहीं जोड़े जाएंगे। ऐसा करने से जल्दी ही कन्या का विवाह हो जाएगा। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। यदि आज की जानकारी आपको पसंद आए तो आप अधिक से अधिक हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि आप हमारी वीडियो पर पहली बार आ रहे हो तो आप आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसमें ऐसे ही उपाय एवं जानकारी लेके आते रहते हैं जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होगी। धन्यवाद।